समझो क्योंकि कुछ दिन बाद जब पैसे आपको निकालने के बारी आएगी तो फिर आप सोचो कि आदे पैसे मेरे कहां गए कितने पैसे कहां गए कितने में तो यह important factor आपकी value हो रही है 45 लाग ठीक है न 45 लाग value हो रही है यह है आपका जो return है कितना return आपको मिला है देखना हमें से जो tax होता है आपकी return पे कटता है आपको कैसे हैं आप लोग काफी लोग mutual fund में invest करने के बाद tax को लेके काफी confusion रहते हैं और बहुत सारे ऐसी चार्ज होते हैं mutual fund में जब आप grow application करते हो ना बहुत सारे चार्ज होते हैं आप देख सकते हो इस screen पे कुछ लोग बोलते exit load क्या होता है short term capital gain tax क्या होता है long term capital gain tax क्योंकि जो हमें value दिखती है वो actual मिलती नहीं हमें बाद में तो हमनों लगता है भाई साब ये पैसा दो सरकार ले गए खा गई हमारा पैसा mutual fund में बहुत सारी बाते सुनने को मिलती है तो आज की video में clear करेंगे कि भाई साब जो amount के बाद tax को काटना पड़ता है सारी जानकारे मिलने वाली है देखो सिंपसी बात है कि पैसा निकालने के बाद कितना account में आएगा कितना tax लगेगा पुरी जानकारी हम देंगे लेकिन उससे पहले समझते हैं टीन important factor एक तो होता है exit load short term capital gain tax होता है long term capital gain tax होता है exit load भी होता ह कि जब आप साल भर के अंदर पैसा निकालते हो तब भी आपको 1% लगता है आपके profit पे ठीक है ना short term capital gain tax भी होता है कि जब आप साल भर के अंदर पैसा निकालते हो तो वहाँ भी आपको 15% देना परता है and long term मतलब जब आप लंबे समय तक invest करते हो और जब आपको लगता ह है कितना मुझे मिलने वाला है लेकर उतना मिलता नहीं है 15% वगा 10% सौरी काट की मिलता है तो तीरों calculation समझेंगे सबसे पहले start करते हैं ध्यान समझना कि exit load क्या होता है exit मतलब जैसे मालूम चल रहा है आपको नाम से ही कि जब भी mutual fund से आप exit करते हो बाहर रास्ता दिखाते हो सोचते हो कि बाहर मैं आपको example दिखाने कोश्च करता हूँ थोड़ा आपको ज्यादा better समझ में आएगा चलो मैं सबसे पहले grow application सुरू करता हूँ so that आपको example समझने काफी easy लगेगा तो जब आप कोई भी मैं example एक fund का example लेता हूँ और उसमें दिखाने कोश्च तो जैसे example quant mid cap आप quant mid cap को देखो आप यहाँ अलग-अलग fund में अलग-अलग exit load लगता है जैसे यह fund में क्या है exit load बोल रहा है 0.50 लगेगा अगर तीन महीने के पहले निकालते हो ठीक है कोई और fund example हम देख लेते हैं जैसे SDFC mid cap opportunity fund की बात करें तो यहाँ exit load क्या लग रहा है 1% देखो exit load यहाँ क्या लग रहा है 1% लग रहा है अगर आप एक साल के अंदर निकालते हो तो exit load कैसे calculate करेंगे थोड़ा इसके बारे में देखेंगे फिर नीचे देखो returns are 15% अगर एक साल के अंदर निकालते हो एक साल के बार निकालते हो तो long term capital gain tax समझो क्योंकि कुछ द constant simple सी बात है कि जब आप invest कर रहे हो और आप उस समय जो value invest कर रहे हो उसकी NAV लगबग 100 रुपए थी आपने साल भर में cable दो बार invest किये ठीक है ध्यान रखना दो बार आपने invest किया कितना invest किया 20,000 एक बार हमें units मिली एक बार NAV उसमें कितनी थी 100 दुबारा बार NAV उस समय उसी fund की थी 110 टोटल कितना हमारे पास कितना हो गया लगबग आपके पास 210 कितने हो गये 210 आपके उस समय टोटल NAV इतना हो रही थी अब आप देखो जब भी आपने invest किया एक बार जब आप उसके NAV 100 थी तो आपको कितने units मिल गए 100 unit ध्यान रखना है टेंशन मतलेना समझने की जो आपने amount invest किया 100 रुपए NAV थी तो इसको जब divide कर दो गए तो यह आपको units निकल जाएगा ठीक है यहाँ divide करोग इसके साथ तो आपको units मिल गया यह दो ही बार पैसे लगा है साल बर में बाकी बार पैसे नहीं लगा पाया पैसे उसके पास थे नहीं लेकिन उसी साल पैसा उनिकालना चाहां सुरी टोटल 119 units मिल गया करेक्ट ठीक है अब वो बंदा नवंबर में पैसा निकालना चाह रहा है देखो ध्यान ना ना दो ब टोटल कितना पैसा हो रहा है 22,920 मतलब बंदे ने लगाये थे 20,000 बंदे ने लगाये थे 20,000 उसकी वैलू हो रही है 22,920 अब 22,920 का ना एक परसंट 239 रुपे केवल कटेगा समझ गें बहुत इस सिंपल कलकुशन है इसको कहते हैं exit load चलो without time wasting चलते हैं दूसरा जो basically long term capital gain tax अब long term capital gain tax जो tax समझने के लिए थोड़ा सा में आपको दिखाना चाहूंगा कि example अगर मान लोग कुछ किसी fund में आपने इंवेस्ट किये ठीक है इसके recording on करूंगा थोड़ा सा आपको समझ में आएगा example बोड इक वर मत जाना attention निले हैं बहुत इस simplified way में सम्झाऊंग आपको example आप महीने की 3000 SIP सुरू कर रहे हो सामने दिख रहा है 3000 SIP सुरू कर रहे हो 15% आपको rate of interest मिला है 20 सालों के लिए तो आज 20 साल बाद जब उसको calculate करते हो तो आपने 7,20,000 लगाया कितना लगाया आपने 7,20,000 वैलू लगाई इतना आपने लगाया आपकी वैलू हो र देखना हमेंसे जो tax होता है आपकी return पर कटता है ना कि जो आपने पैसे लगाये या total पैसे दिख रहे हैं हमेशा tax लगेगा 10% long term capital gain tax 10% लगता है अभी देख के क्या लग रहा है कि भीयो हमें 45,000,000 हमें account में आएगा देख रहा है न total value लेकि इतना आएगा नहीं देखो कि पहले इन दोनों का difference कितना होता है 38,000,000 मतलब आपको 38,000,000 का value 38,000,000 का फाइदा हो रहा है तो जितना फाइदा होता है उसमें से 1,000,000,000 है एक लाग जो छूट है आपको मिल जाएगी लाग तो 37,27,865 रुपे आया simple उसका 10% निकाल लेना simple long term capital gain tax 10% निकाल लोगे जब इ 3,72,786 बस अब आपकी जो value total पहले दिख रही थी 45,000,000 दियान दख देना जो total दिख रही थी नीचे 45,000,000 उसमें से 3,000,000,000 रुपे आपको minus हो जाएगा 41,75,000,000 रुपे ये आपको direct आपके account मिलेगा अब account मिलने के बाद आपका जो tax होगा ना automatic इतना तो देखो आपको मिलना ही मिलना है इतना 41,75,000,000 इतना आपके account में इतना आना ही आना है तो आपको सबसे पहले उसकते को amount आपके amount आपके account में पूरा आता है ध्यान रखना amount आपके account में पूरा आता है लेकिन आपको CA के साथ मिलके आपको tax file करना पड़ता है आप tax ही कोई भी दारे में हो आपको tax file करना पड़ेगा, tax file करने के बाद उतना amount कटेगा, और final आपको 1,75,079 रुपीज आएगा, क्योंकि काफी लोग के मन में doubt रहता है, क्या बोलते हैं, कि सर अपने आप कट के आएगा, कि मुझे CA करेगा, देखो यार, tax वगएरा, amount आपके account पूरा आएगा, आपको CA के साथ मिलके, आपको tax वाला पूरा गड़ी समझना होगा, समझने के बाद उसको tax के लिए फाइल करेंगे, तब आपको वो return आपको मिलेगा, तो ध्यान लखना, वो amount कटेगा, गटेगा ही, तो यह समझ गे हैं, long term capital gain tax, अगला है short term, short term बहुत सिंपल है, दो लाग, दो लाग में से 15,000, मतलब एक लाग, पचासी जार आपके account में आएगा, यह हमारा short term capital gain tax, अब इसके लिए, कोई भी अगर मन में आपके doubt है, तो comment section में डालना, क्योंकि हो सकता है, कि calculation की बाते की issue को समझ में आए, लेकिन important factor यह है, मेरे dear friend, कि जो value आपको दिखती है, आपके account में कितना आ रही, यह important समझना, इसलिए video का आपने मताया, तो I hope video समझ में आई होगी, अगर doubt हुआगा, जोर मुझे comment सकते, दोरा mention करना, कोईश करोंगा, जल्दी जल एंसर देने का, और राइट, में तेने studio के साथ, आपर take care, जय हिंद,